अस्सलाम वालेकुम, welcome back in Aaysha Ka Kitchen. आज आयशा बना रही है Gobhi के पराठे। Gobhi के पराठे बनाने के लिए मैंने गोभी को नमक और हल्दी के पानी में बॉईल कर लिया है, इसे अच्छे से गला लिया है। गोभी से डबल आटा लेना है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, मिर्ची, थोड़ा सा पिसा हुआ Jira और बारीक कटा हुआ Hara Dhaniya, इन सभी चीज़ों को हम बिना पानी डाले अच्छे से मिक्स करेंगे। ये Gobhi के पराठे के लिए हमने आटा तैयार कर लिया है। आपने ध्यान दिया होगा कि इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं लिया है। काफ़ी सारे बच्चे गोभी नहीं खाते हैं तो उनको ये सब्ज़ी खिलाने का बहुत अच्छा तरीका है। हम कोई भी सब्ज़ी बच्चों को इस तरीके से खिला सकते हैं। ये आटा हमें कड़क गूंधना है। अब थोड़ा सा आटा हम लेंगे और हल्का सा मोटा पराठा बनाना है, जिसे हम जो रोज़ रोटी बनाते हैं उसके कंपैरिजन में पराठा थोड़ा सा मोटा बनेगा। ये पराठा हमने बेल लिया है। अब इसे हम अच्छे से सेकेंगे। तवा गरम हो गया है। एक साइड हल्का सा सेकने के बाद हम इसे टर्न करेंगे। ये पराठे मैं अपने बेटे आरिश के लिए बना रही हूँ। आरिश काफ़ी सारी सब्जियाँ नहीं खाता है तो उसे मैं सब्जियाँ इसी तरीके से खिलाती हूँ। दूसरी साइड थोड़ा सा ज़्यादा सेकने के बाद हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हम इसके सब तरफ ऑयल लगा देंगे। कोई भी ऑयल यूज़ किया जा सकता है। बहुत अच्छे से सीख चुका है ये। दोनों साइड से हमें इस तरह से अच्छे से लाल सेकना है इसे। ये पराठा हमारा कंप्लीट है। अब इसे हम डिश आउट करेंगे। ये पराठा हमारा कंप्लीट है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट से करिएगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel. Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।